हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Grow Up Traders पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एनालाइज करने वाले हैं Nifty 50 और Bank Nifty को कि कल ये किस तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। साथ ही देखेंगे फिन Nifty को, क्योंकि कल है फिन Nifty की एक्सपायरी। देखेंगे कल फिन Nifty किस तरह से बिहेव कर सकता है और क्या क्या लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बने रहिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और जो मेरा टेलीग्राम चैनल है, अगर आप लर्निंग पर्पज से ज्वाइन करना चाहते हैं ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और देखिए टेलीग्राम चैनल पर मैं कोई कॉल पुट या कोई टिप्स वगैरह प्रोवाइड नहीं करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट लेवल निकल कर आते हैं वो मैं पोस्ट करती हूँ। और अगर आप हमारा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो देखिए प्रीमियम ग्रुप में भी मैं कोई कॉल पुट या फिर कोई टिप्स वगैरह प्रोवाइड नहीं करती हूँ। उस पर भी जो है मैं लेवल सिर्फ ड्रॉ करती हूँ, ड्रॉ करके पोस्ट करती हूँ। लेकिन हाँ, लाइव अपडेट करती रहती हूँ कि क्या सिनेरियो, क्या व्यू है, मार्केट किस तरफ मूव कर सकता है और क्या लेवल्स दिखा सकता है। तो चलिए मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ अपना प्रीमियम ग्रुप। तो देखिए ये है मेरा प्रीमियम ग्रुप। इस तरह से देखिए लेवल्स ड्रॉ करती हूँ Nifty 50 Bank Nifty की और मैं पोस्ट करती हूँ। और देखिए मैं ट्रेड करती हूँ Bank Nifty में, तो इसलिए जो मैं अपडेट कर पाती हूँ वो कर पाती हूँ सिर्फ और सिर्फ Bank Nifty का। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो साढ़े ग्यारह बजे के आसपास मैंने अपना व्यू पोस्ट किया कि मेरा व्यू डाउन साइड के लिए है और Bank Nifty गैप फिल कर सकता है। उसके बाद देखिए मैंने कुछ ही देर बाद मैंने पोस्ट किया कि फोर्टी थ्री फाइव हंड्रेड का रेजिस्टेंस लेवल है। और उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो साढ़े बारह बजे के बाद मैंने पोस्ट किया कि फोर्टी थ्री फाइव फिफ्टी का जो लेवल है उसके बाद ही एक मूव हमें अपसाइड देखने को मिल सकता है और डे हाई तक जा सकता है। तो इस तरह से जो है मैं अपडेट करती रहती हूँ। तो अगर आपको लर्निंग पर्पज से ज्वाइन करना है तो आप ये हमारा प्रीमियम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए इसके लिए आपको कुछ भी पे नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना है। हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए किसी भी लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन करिए, उसमें दो चार ट्रेड करिए और उनका स्क्रीनशॉट सेंड करिए मेरे व्हाट्सअप नंबर पर, आपको इस ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा और व्हाट्सअप नंबर आपको मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। और देखिए फ्रेंड्स, सिर्फ और सिर्फ लर्निंग पर्पज से ही जो है ज्वाइन करिएगा। तो चलिए चलते हैं चार्ट पर और यहाँ पर एनालाइज कर लेते हैं। सबसे पहले हम Bank Nifty को। तो Bank Nifty को अगर वन टाइम फ्रेम पर देखें तो मार्केट जो है पिछले कई दिनों से गैप अप ओपन कर करके यहाँ पर अगर देखें तो डोजी कैंडल बना रहा है और लगातार यहाँ पर अगर आप देखोगे तो चार डोजी कैंडल मिल चुकी है और मार्केट लगातार गैप अप ओपन हो जाता है, जिसकी वजह से पूरे दिन जो है ट्रेड करना बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाता है। अभी देखिए यहाँ पर अपसाइड हमारे पास जो लेवल आ रहा है निकल के वो है हमारा 50 ईएमए। तो कल अगर मार्केट मूव करता अपसाइड या फिर गैप अप ओपन हो जाता है तो बहुत ज़्यादा जो चांसेस मुझे नजर आ रहे हैं कि मार्केट यहाँ पर 50 ईएमए के आसपास से रिजेक्शन ले सकता है और एक मूव हमें जो है डाउन साइड देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा फोर्टी थ्री एट हंड्रेड का हमारा इंपॉर्टेंट लेवल है। अगर यहाँ पर देखें तो प्राइस यहाँ पर डाउन आया था, अप गया था, इस इस लेवल से मार्केट ने जो है फॉल दिखाया था, तो अभी मार्केट इसी एरिया के आसपास है और यहाँ पर क्या है 50 ईएमए, तो थोड़ा सा यहाँ पर नजर बना के रखिएगा Bank Nifty में। एक सेकंड इसको रिमूव कर देती हूँ और यहाँ पर हम यूज करते हैं फेवरेट रिट्रेसमेंट टूल को। तो यहाँ पर ये हाई मार्क करते हैं और यहाँ पर ये जो लो लगाया है मार्केट ने इसको मार्क करते हैं। तो देखिए मार्केट कहाँ पर है अभी 0.5 का ये वाला लेवल है, 0.5 और 0.6 के बीच में मूव कर रहा है। अगर प्राइस यहाँ पर निकलता है अपसाइड तो एक बार यहाँ पर 50 ईएमए से रिजेक्शन ले सकता है। अगर 50 EMA के ऊपर निकलना स्टार्ट करेगा तब सिनेरियो यहाँ पर हम देख सकते हैं अप साइड के लिए। लेकिन अभी जो मार्केट जिस तरह से बिहेव कर रहा है अप साइड के लिए बहुत ज्यादा रिस्की ट्रेड बन रही है इंट्राडे के लिए। और यहाँ पर देखिए 44,000 का राउंड नंबर भी है, यानी 44,000 का राउंड नंबर 50 EMA और इसी लेवल से मार्केट ने जो है फॉल दिखाया था। तो थोड़ा सा यहाँ पर आप जो है इस लेवल के आसपास ध्यान रखिएगा Bank Nifty में। तो चलिए अब चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर और नए लेवल्स मार्क कर लेते हैं कल के लिए। एक सेकंड यहाँ पर चार्ट को सेट कर लेते हैं। तो अभी देखिए फ्रेंड यहाँ पर इंट्राडे पे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर प्राइस एक्शन देखें तो प्राइस एक्शन यहाँ पर क्या बन रहा है अप साइड के लिए, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये सपोर्ट बनाया है, प्राइस अप गया डाउन आया, यहाँ पर अप गया यहाँ पर डाउन आया, यानी कि अपने पिछले सपोर्ट को अगर देखें पिछले सपोर्ट को ये ब्रेक नहीं कर रहा है और मूव कर रहा है अप साइड के लिए। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है, इसकी वजह से जो है पूरे दिन जो ट्रेड बनती है वो थोड़ी सी रिस्की बन जाती है। तो चलिए यहाँ पर हम कल के लिए लेवल को मार्क कर लेते हैं। तो यहाँ पर अभी देखिए मार्केट क्या है फिफ्टी EMA के ऊपर मूव कर रहा है, तो कल के लिए जो लेवल्स हैं यहाँ पर फोर्टी थ्री एट हंड्रेड का राउंड नंबर ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर अगर लेवल मार्क करूँ तो देखिए इंपॉर्टेंट हमारे पास ये वाला हर्डल होगा आज का हाई फोर्टी थ्री सिक्स फिफ्टी का लेवल, और डाउन साइड से अगर हम बात करें यहाँ पर ये वाला लो फोर्टी थ्री फोर हंड्रेड फिफ्टीन के आसपास का लेवल, और बीच में जो हर्डल है यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, यहाँ पर ये वाला level forty three five fifty around level. तो देखिए मार्केट अगर यहाँ पर कहीं पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद अगर हाई ब्रेक करता है और सस्टेन कर जाता है तब हम यहाँ पर अपसाइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं, जो टारगेट होगा forty three eight hundred round number, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक कर देता है तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं नेक्स्ट टारगेट। तो नेक्स्ट हम यहाँ पर हमारे पास जो लेवल होगा, तो देखिए नेक्स्ट जो हमारे पास जो लेवल है वो है हमारा यहाँ पर ये वाला लेवल फोर्टी थ्री एट एट्टी के आसपास का लेवल होगा, ये हमारा फर्स्ट नेक्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट यहाँ पर फोर्टी थ्री नाइन एट्टी के आसपास का लेवल, यानी कि यहाँ पर हमारे पास क्या है फोर्टी थाउजेंड का राउंड नंबर, तो यहाँ पर इसको ही हम मार्क कर लेते हैं तो ये ज़्यादा क्लियर रहेगा, फोर्टी फोर थाउजेंड राउंड नंबर। तो ये कुछ लेवल्स हैं अपसाइड के, तो इनको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं, ये हमारे टारगेट होंगे अपसाइड। और इंपॉर्टेंट लेवल यहाँ पर एट हंड्रेड, एक सेकेंड, यहाँ पर ये एट हंड्रेड का राउंड नंबर ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर एट एट्टी और उसके बाद फोर्टी फोर थाउजेंड का राउंड नंबर। तो ये तीन टारगेट हमें अपसाइड देखने को मिल सकते हैं। तो हम बात करें यहाँ पर अगर डाउन साइड के लिए, तो प्राइस अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद डाउन आता है और इस लेवल को ब्रेक करता है forty three thousand four hundred twelve के लेवल को, तो जो टारगेट होगा डाउन साइड यहाँ पर हम मार्क कर लेते हैं। हमारे पास जो टारगेट होगा वो हम लेकर चलेंगे forty three thousand two hundred eighty के आसपास का, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक करेगा तो नेक्स्ट यहाँ पर फिर हमारे पास एक छोटा सा लेवल forty three thousand one hundred ninety के आसपास, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर forty three thousand ninety around level. तो ये लेवल हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, प्राइस लेवल लगा देती हूँ। तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये वाला लेवल, और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर थ्री वन नाइन्टी और उसके बाद यहाँ पर forty three ninety around levels. अब देखिए प्राइस अगर यहाँ पर गैप अप ओपन हो जाता है, अगर 43,800 के आसपास ओपन होता है, ओपन होने के बाद अगर डाउन आता है तो हो सकता है फिर से यहाँ पर सपोर्ट बनाए और फिर से मूव करेगी अपसाइड के लिए। लेकिन अगर यहाँ पर डाउन आने के बाद प्राइस चेंज करता है तो ये टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं। तो ये था एनालिसिस Bank Nifty के लिए। अब देखते हैं Bank Nifty कल कहाँ पर ओपन होता है। चलिए अब देख लेते हैं निफ्टी फिफ्टी को। तो यहाँ पर अगर बात करें निफ्टी फिफ्टी के वन डे टाइम फ्रेम पर तो देखिए फ्रेंड निफ्टी फिफ्टी की जो आज की कैंडल बनी है ग्रीन कैंडल है, और लेकिन यहाँ पर अगर देखोगे तो फिफ्टी ई एम ए के पास में है, ध्यान रखिएगा हो सकता है फिफ्टी ई एम ए से जो है रिजेक्शन देखने को मिले। लेकिन अगर यहाँ पर अगर सिनेरियो देखें तो देखिए प्राइस यहाँ पर डाउन आया है, यहाँ पर अप गया, यहाँ पर डाउन आया और यहाँ से ये मूव कर रहा है। तो निफ्टी जो है कुछ इस तरह से सिनेरियो यहाँ पर बना सकता है। तो देखते हैं फिफ्टी ई एम ए से रिजेक्शन लेता है या फिर मार्केट यहाँ पर फिफ्टी ई एम ए के ऊपर सपोर्ट बनाना स्टार्ट करता है। और यहाँ पर एक चीज़ और देखिए, यहाँ पर एक सेकंड, यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस लेवल से हमें डायरेक्टली फॉल देखने को मिला है। अभी मार्केट यहाँ पर मूव कर रहा है अपसाइड, तो इस एरिया के आसपास यानी 500 अराउंड लेवल है, तो 500 के आसपास मूव कर सकता है और यहाँ से फिर से हो सकता है मार्केट रिजेक्शन ले, यानी कि निफ्टी फिफ्टी। और यहाँ पर अगर हम फिफ्थ रिट्रेसमेंट टूल को लें, लेटेस्ट अगर यहाँ से देखें, यहाँ पर ये वाला हाई और यहाँ पर ये लेटेस्ट ये वाला लो, तो अभी देखिए प्राइस कहाँ पर पहुँच चुका है। ये हमारा फिफ्टी ई एम ए और सॉरी जीरो पॉइंट फाइव का लेवल और ये हमारा जीरो पॉइंट सिक्स का लेवल, जीरो पॉइंट सिक्स के लेवल पर ही हमारा कौन सा लेवल वो है फिफ्टी ई एम ए। तो प्राइस हो सकता है यहाँ पर जो है रिजेक्शन ले थोड़ा सा और उसके बाद मूव करे। तो देखना ये है कि यहाँ पर कल किस तरह की कैंडल बनती है और ये कल किस तरह से बिहेव करता है। चलिए अब चलते हैं यहाँ पर पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पर और इन सबको कर देते हैं यहाँ पर एक सेकंड रिमूव, चार्ट को सेट। तो अगर आप निफ्टी फिफ्टी को भी देखोगे तो देखिए निफ्टी फिफ्टी भी क्या है, यहाँ पर गैप अप ओपन होके जो प्राइजेक्शन बन रहा है वो बन रहा है अप साइड के लिए, अपने पिछले सपोर्ट को यहाँ पर ये ब्रेक नहीं कर रहा है और मूव कर रहा है यहाँ पर अपसाइड के लिए। तो चलिए यहाँ पर कल के लिए लेवल्स को मार्क कर लेते हैं। और देखिए इंट्राडे के लिए जो प्राइजेशन बन रहा है वो तो बन रहा है अपसाइड के लिए, ध्यान रखिएगा। तो अपसाइड हमारे पास जो हडल है यहाँ पर आज का है forty sorry nineteen thousand four hundred twenty two के आसपास का लेवल। और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर अगर बात करें तो डाउन साइड से देखिए, डाउन साइड से फिर हमारे पास ये वाला स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन गया nineteen thousand three hundred around level. और बीच में जो हडल होगा यहाँ पर अगर हम मार्क करें तो ये वाला एरिया nineteen thousand three sixty four के आसपास का लेवल। तो निफ्टी अगर यहाँ पर कहीं पर ओपन रहता है, ओपन होने के बाद अगर डाउन आता है तो इस एरिया के आसपास जो है सपोर्ट ले सकता है, यानी कि हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक करने स्टार्ट कर देता है तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर 19,300 अराउंड लेवल भी दिखा सकता है। और यहाँ पर क्या है फिफ्टी एम ए, तो हो सकता है प्राइस यहाँ पर डाउन है और फिर से फिफ्टी एम ए का सपोर्ट लेके मूव करे अपसाइड के लिए। तो ये सिनेरियो यहाँ पर रह सकता है, ध्यान रखिएगा। तो इंपॉर्टेंट हमारे पास 19,364 और उसके बाद एक हडल यहाँ पर ये वाला एरिया 19,330 का लेवल। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो प्राइस ने लो तो लगा है लेकिन कैंडल ने क्लोज नहीं किया है, तो 330 का हमारा इंपॉर्टेंट लेवल होगा। चलिए यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, तो ये हमारा यहाँ पर फर्स्ट टारगेट होगा 364 के आसपास का, उसके बाद 330 और उसके बाद 300 के आसपास का लेवल। तो ये तीन लेवल डाउन साइड। अब हम बात करें यहाँ पर अगर अप साइड के लिए, तो प्राइस अगर यहाँ ओपन होने के बाद ओपन होने के बाद अगर मूव करता है अप साइड 420 के ऊपर अगर सस्टेन कर जाता है, जो टारगेट होगा यहाँ पर अगर हम मार्क करें तो फर्स्ट टारगेट यहाँ पर हम लेकर चलेंगे, एक सेकेंड, यहाँ पर हमारे पास जो लेवल है यहाँ पर हम मार्क करें तो ये वाला एरिया 19,460 के आसपास का लेवल लेकर चलेंगे, ये हमारा टारगेट होगा। अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 485 के आसपास का लेवल। तो ये कुछ लेवल है अपसाइड के, यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ अपसाइड के, इनको ध्यान रखिएगा। ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर ये वाला लेवल। तो ये था एनालिसिस निफ्टी 50 के लिए। अब देखते हैं निफ्टी 50 कल किस तरह से बिहेव करता है। चलिए अब देख लेते हैं फिन निफ्टी को। तो यहाँ पर अगर हम फिन निफ्टी की बात करें तो जैसे Bank Nifty निफ्टी 50 में सिनेरियो है उसी तरह से यहाँ पर भी है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये अपने पिछले सपोर्ट को ब्रेक नहीं कर रहा है और यहाँ पर फिन निफ्टी भी क्या करता है, गैप अप ओपन कर रहा है। तो कल अगर यहाँ पर ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद यहाँ पर कहीं पर ओपन होने के बाद 545 का जो लेवल अगर इसको ब्रेक कर देता है, सस्टेन कर जाता है, तो 600 फर्स्ट टारगेट और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 660 का जो है नेक्स्ट टारगेट हमें देखने को मिल सकता है फिन निफ्टी में। लेकिन अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद अगर डाउन आता है तो 485 का जो लेवल है उसको ब्रेक कर देता है तो देखिए यहाँ पर क्या है 50 एम और लो की बात करें तो 433 के आसपास का लेवल। तो अगर इसको ब्रेक करने स्टार्ट कर देता है तो एक अच्छा खासा मूवमेंट में डाउन साइड देखने को मिल सकता है, जो लेकर जा सकता है। यहाँ पर अगर हम मार्क करें 19,360 के आसपास का लेवल हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है फिन निफ्टी में। यहाँ पर मैं मार्क कर देती हूँ, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा 430 के आसपास का और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 360 के आसपास का लेवल। और अप साइड की बात करें तो यहाँ पर 600 राउंड नंबर और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 660 का लेवल। तो ये टारगेट अप साइड और ये टारगेट हमें डाउन साइड देखने को मिल सकते हैं फिन निफ्टी में। चलिए अब देख लेते हैं कुछ स्टॉक्स को। तो सबसे पहले हमारा जो स्टॉक है वो है टीवीएस मोटर। अगर इसकी बात करें तो देखिए यहाँ पर ये लगातार मूव कर रहा है अप साइड के लिए। तो कल अगर यहाँ ओपन होने के बाद 1660 का जो लेवल है उसको ब्रेक कर देता है तो जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो हम लेकर चलेंगे 1629 का। लेकिन अगर यहाँ पर रिजेक्शन फेस करता है तो फिर से डाउन आ सकता है और यहाँ पर जो हमारे पास जो लेवल होगा वो होगा 1600 अराउंड लेवल। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा 50 ईएमए का, अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 1592 का भी लेवल दिखा सकता है टीवीएस मोटर। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट हमारे पास है महिंद्रा एंड महिंद्रा। अगर इसकी बात करें तो देखिए इस लेवल से रिजेक्शन फेस कर रहा था, कई बार यहाँ पर इस एरिया से रिजेक्शन फेस किया है, अभी यहाँ पर इसने ब्रेकआउट करके यहाँ पर क्लोजिंग भी दे दी है। तो अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद मूव करता है तो 1500 का फर्स्ट टारगेट और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 1511 का भी लेवल दिखा सकता है अपसाइड। लेकिन अगर 1500 के आसपास से जाकर रिजेक्शन फेस करता है तो फिर से यहाँ पर फॉल देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस लेवल से मार्केट ने फॉल दिखाया था। तो अभी ये मूव कर रहा है तो 1500 इंपॉर्टेंट लेवल होगा, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा महिंद्रा एंड महिंद्रा में। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास है एसबीआई बैंक। तो यहाँ पर अगर एसबीआई बैंक को देखें तो देखिए एसबीआई बैंक में हमें फॉल देखने को मिला है। अभी यहाँ पर अगर देखें तो इसने एक रेंज बनाई हुई है। तो कल अगर यहाँ पर ओपन होने के बाद डाउन आता है तो हमारे पास जो टारगेट होगा वो होगा 570 और उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पर 568 का लेवल दिखा सकता है डाउन साइड। लेकिन अगर मूव करता है तो यहाँ पर 576 का लेवल अगर ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 578 के आसपास, और अगर इसको भी ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 580 टू के आसपास का सिनेरियो दिखा सकता है एसबीआई बैंक। अब चलिए देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास है एक्सिस बैंक। अगर इसकी बात करें तो ये भी काफी अच्छा मूव कर रहा है यहाँ पर देखिए अपसाइड के लिए। और अभी यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्या है, 1006 के आसपास का लेवल। तो अगर यहाँ ओपन होने के बाद डाउन आता है तो 1002 का लेवल दिखा सकता है डाउन साइड। और यहाँ पर क्या है 50 EMA, अगर इसके नीचे निकलना स्टार्ट करता है तो फिर नेक्स्ट यहाँ पर 995 के आसपास का सिनेरियो देखने को मिल सकता है एक्सिस बैंक में। लेकिन अगर मूव करता है अप साइड है, यहाँ पर ओपन होने के बाद इस एरिया में ओपन होने के बाद मूव करता है अपसाइड तो 1015 का लेवल, और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर 1021 का लेवल दिखा सकता है अपसाइड एक्सिस बैंक। चलिए देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट हमारे पास है औरोबिंदो फार्मा। अगर इसकी बात करें तो इसने काफी अच्छा मूवमेंट दिखाया है आज। और यहाँ पर अगर लेवल की बात करें तो एक सेकंड, यहाँ पर देखिए इसके लिए ये रेजिस्टेंस का एरिया था, अब ये इसको यहाँ पर अगर देखें तो ब्रेक कर चुका है, ठीक है। तो कल अगर यहाँ ओपन होने के बाद 880 का लेवल अगर ब्रेक कर देता है तो टारगेट होगा 885 और उसके बाद 892 का लेवल दिखा सकता है अपसाइड। लेकिन अगर यहाँ पर डाउन आता है और 870 का जो लेवल अगर इसको ब्रेक कर देता है तो नेक्स्ट यहाँ पर फिर हमारे पास 857 का लेवल दिखा सकता है डाउन साइड। तो ये था एनालिसिस औरबिंदो फार्मा के लिए। अब देखते हैं कल ये किस तरह से बिहेव करते हैं। अगर आपको स्टॉक्स में ट्रेड करना है तो कल आप इन स्टॉक्स को देख सकते हो, जिसमें भी आपका रिस्क रिवॉर्ड बने आप उसमें ट्रेड को प्लान कर सकते हो। तो देखते हैं कल मार्केट किस तरह से बिहेव करता है, कहाँ पर ओपन होता है, उसके अकॉर्डिंग ट्रेड को प्लान करेंगे और जो भी नए लेवल्स निकल कर आएंगे वो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगी। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thanks for watching.